गाइस अगर आप लोग एक startup ओनर हैं या फिर आप लोग सोच रहे हैं एक startup को स्टार्ट करने के लिए, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप लोग को मालूम होनी चाहिए। इसी के बारे में मैं आप लोग के साथ आज बात करने वाला हूं और आप लोग को एक प्लेटफॉर्म के बारे में भी बताऊंगा जो कि आपको काफ़ी मदद करेगा अगर आप लोग अपने startup को स्केल करना चाहते हैं। In terms of cost savings भी और इन टर्म्स ऑफ अवेलेबिलिटी भी ये प्लेटफॉर्म बहुत बढ़िया है। तो मैं आपको आज इसी के बारे में बताने वाला हूँ। सो AWS का एक ऑफिशियल प्रोग्राम है जिसमें ये startup को सपोर्ट करते हुए उनको कुछ फ्री Credits प्रोवाइड करते हैं और मेरे हिसाब से ये चीज़ आप लोगों के लिए जानना एज अ बिजनेस ओनर या फिर as a future potential business owner आप लोग को पता होना चाहिए अगर आप लोग अपनी वेबसाइट को स्केल करते हुए अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करना चाहते हैं। तो AWS Activate एक ऐसा प्रोग्राम है जिसकी सहायता से AWS आप लोगों के startup को और आपकी growth को एक्सेलरेट करने में हेल्प करेगी और उसी के साथ साथ आप लोगों को hundred thousand dollars in AWS credits मिलेंगे। अब ये तो हम सभी जानते हैं कि अगर आप लोग को एक बड़े लेवल पर स्केल करना है, अपने startup को सक्सेसफुल बनाना है, तो AWS एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि आपके लिए ना ही सिर्फ चीज़ों को आसान कर देता है, लेकिन आप लोगों को एक बहुत अच्छी फ्लेक्सिबिलिटी और टाइम सेविंग्स और कॉस्ट सेविंग्स भी देता है। हम में से कई लोगों को लगता है कि यार अगर हम लोग अपने startup को स्केल करना चाहते हैं तो एक वेबसाइट हमने होस्ट कर ली, उसको एक वीपीएस पे लगा दिया और काम हो गया। लेकिन रियल वर्ल्ड थोड़ा मेसी होता है। आप लोग के पास जब बहुत सारे यूजर्स आएंगे, जब अवेलेबिलिटी आप लोगों की कम होने लग जाएगी ज़्यादा यूजर्स के कारण, जब आपको कंप्यूट की ज़रूरत पड़ेगी, जब आप कंप्यूट इंटेंसिव टास्क परफॉर्म करवाएंगे अपने सर्वर पे, तो हो सकता है कि जो आपका सर्वर है उसकी जो रिसोर्सेज है वो आपके यूजर्स के लिए कम पड़ जाए। अब ऐसे में या तो आप लोग एक डेवऑप्स एक्सपर्ट हैं तब आप लोग ऐसा हैंडल कर सकते हैं मल्टीपल सर्वर्स की सहायता से, horizontal scaling, vertical scaling, Kubernetes, ये सब चीज़ें अगर आप लोग को आती है तो आप लोग हाँ मैनुअली सर्वर्स बनाकर चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग AWS का इस्तेमाल करते हैं तो इनके पास ऑलमोस्ट हर चीज़ का सॉल्यूशन है। तो AWS Activate member होने के बहुत सारे फायदे हैं। सबसे पहले तो आपको हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स तक AWS credit मिलते हैं, उसी के साथ साथ आपको AWS Activate का फ्री एक्सेस मिलता है। अब यहाँ पर आप लोगों को चालीस से भी ज़्यादा सॉल्यूशन templates मिलती हैं अपने प्रोडक्ट को डिप्लॉय करने के लिए और कुछ एक्सपर्ट क्यूरेटेड टिप्स आप लोग को मिल जाएंगी अपने बिजनेस के लिए। फिर AWS एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, एक बहुत ही धमाकेदार प्लेटफॉर्म है, लेकिन इसको यूज़ करने का जो तरीका है, सही तरीका भी आप लोग को आना चाहिए, क्योंकि अगर आप लोग को सही तरीका नहीं आता है तो देयर इज़ अ चांस कि आप लोग गलती कर बैठे AWS को इस्तेमाल करते वक्त, जिसकी वजह से हो सकता है कि आपका बहुत ज़्यादा बिल आ जाए या फिर हो सकता है कि कोई चीज़ आप और बेहतर तरीके से कर सकते थे लेकिन आप लोग difficult way of doing things कर रहे हैं। तो उस चीज़ से बचने के लिए आप लोग यहाँ पर बेस्ट प्रैक्टिसेस ट्रेनिंग का लाभ उठा सकते हैं। तो एक तरह से यहाँ पर होता क्या है कि AWS आपके बिजनेस में आपको सपोर्ट कर रहा है, आपको इनिशियल स्टेज में सपोर्ट कर रहा है ताकि आप लोग अपने बिजनेस को एक अलग ऊंचाइयों पर ले जा सकें। Activate Console का ये फ़ायदा है कि ये आप लोग के आइडिएशन में और आपके startup की स्केलिंग में आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा। तो आप लोग यहाँ पर सिंपली Signup कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने आप लोग को दे रखा है। AWS Activate का जो कंसोल है उसको एक्सेस करने के लिए आपको लॉगिन करना पड़ेगा, लेकिन उससे भी पहले आपके पास एक AWS Account होना चाहिए। तो आप लोग AWS Account बना सकते हैं सिंपली यहाँ क्लिक करके। तो यहाँ पर आप लोग अपना ईमेल एड्रेस डाल दें, मैं अपना ईमेल एड्रेस डाल देता हूँ। फिर उसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोग अपना AWS Account name डाल दें।
जैसे कि मैं यहाँ पर ये Account नेम डाल देता हूँ, मैं वेरीफाई ईमेल पर क्लिक करूँगा, मेरे पास एक ईमेल पहुँचेगी जिसमें कि वेरिफिकेशन कोड आएगा, मैं वो वेरिफिकेशन कोड सिंपली यहाँ पर डाल दूंगा। तो मैं ईमेल का इंतज़ार कर रहा हूँ और मेरे पास ईमेल आ गई है। तो मैंने सारे प्रोसेस को जो है कंप्लीट कर लिया है। अब मैं यहाँ पर लॉगिन करूँगा और नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये मुझे मुझसे पासवर्ड पूछ रहा है। तो मैं अभी अपने AWS Account में लॉगिन हो चुका हूँ, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। अब मैं यहाँ पर AWS Activate पे लॉगिन करूँगा। तो यहाँ पर आप लोग देखो जो AWS Activate की साइट है उस पर मैं यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करूँगा और, और आप लोग यहाँ पर देखो मुझे Activate Console यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग रजिस्टर नाउ पर क्लिक करके रजिस्टर कर सकते हैं AWS Activate के लिए। यहाँ पर आप लोग को अपनी सारी डिटेल्स भरनी है और इस डेटा को भरने के बाद आप लोग AWS Activate के मेंबर बन जाएंगे। अब एक बार आप लोग Activate मेंबर बन गए तो आप लोग को एक फॉर्म भरना पड़ेगा और Credits के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, जिसके बाद आप लोगों को AWS Activate Credits मिल जाएंगे from thousand USD to hundred thousand USD। आप लोगों को मिलेगा thousand dollars Activate Credits में, जो कि दो साल के लिए वैलिड होगा। फिर सात core AWS Trust Advisor best practice checks. तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आप लोग डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो कर सकते हो और इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो ओवरऑल इसका प्रोसीजर मैं आप लोग के लिए समराइज कर देता हूँ। सबसे पहले तो आपके पास एक AWS Account होना चाहिए, जो कि मोस्ट ऑफ द पीपल के पास होगा भी। इसके बाद AWS Activate के लिए आप लोग को अलग से रजिस्टर करना पड़ेगा, जो कि आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके कर सकते हो। जब आप लोग अपने startup को लॉन्च करने के लिए रेडी हैं तब आप लोग अलग से Credits के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब Credits के लिए आप लोग को अलग से अप्लाई करना होता है। आप लोग को थाउजेंड डॉलर्स मिलते हैं AWS Credits में, फिर बेस्ट प्रैक्टिस चेक्स आपको मिलते हैं और उसी के साथ साथ आर्किटेक्चरल guidance मिलता है, जो कि आपकी startup की जो स्टैक है उसको इंप्रूव करने में मदद करेगा। तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग इसके लिए अप्लाई कर लेना। एक काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये, अगर आप लोग एक startup बना रहे हैं, फ्यूचर में आप लोग एक startup को ओन करने वाले हैं, प्लान बना रहे हैं, डेफिनेटली आप लोग इसको कंसीडर कर सकते हैं। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.